ये ये एक ईसीजी पेपर है जो आपका निकलता होता है when you take the ECG recording. तो इसमें ये देखें कि पहले आपको ये तीन नज़र आ रही हैं लीड्स, वन टू थ्री, ठीक है। ये ऑगमेंटेड लिम्ब लीड्स की हैं और फिर ये V one V two V three V four V five V six, ये पूरा ईसीजी पेपर है, ठीक है। फिर आपने, मैंने आपको बताया था कि आपने डिफ्लेक्शन चेक करनी होती है वी वन और ये दोनों लीड्स के अंदर पॉजिटिव डिफ्लेक्शन आ रही है ना, सब में पॉजिटिव है, तो इतना इसका मतलब कोई <clears throat> आपको जो है ना कार्डियक एक्सिस डेविएशन नहीं है। फिर आपने जो है वो इंटरवल्स लेने होते हैं, कहीं इनसे भी ले लें कि आर आर इंटरवल, ये आर है ये आर है, तो तीन बॉक्सेस हैं इसके दरमियान में, तो ये हमारा हार्ट रेट जो है वो हंड्रेड बन जाता है तकरीबन। तो इस तरह से हम हार्ट रेट ले लेंगे। फिर आपने जो है वो क्या देखना होता है, आ, सारी लीड्स क्यू आर एस को, मतलब सारी जो ये नॉर्मल ई सी जी है आपके पास, ठीक है, नॉर्मल है सारी। एरिथमियाज की बात करते हैं। एरिथमियाज में फर्स्ट ऑफ ऑल इसे साइनस ब्रेडिकार्डिया, थोड़ी सी इंपॉर्टेंट चीज़ें बताऊंगी बस। साइनस ब्रेडिकार्डिया मतलब जो एसए नोड है ना उसके ऊपर हार्ट रेट जो है वो नॉर्मल जो सिक्सटी बीट्स पर मिनट होता है उससे कम हो जाता है, उसको कहते हैं, <clears throat> ठीक है। और इसके कॉजेज़ क्या होते हैं, myocardial infarction, vagal tone increase हो जाए उसकी वजह से हार्ट रेट कम हो जाएगा, हाइपोथायरॉयडिज्म की वजह से, ड्रग्स की वजह से जो कि हार्ट ब्लॉक करती हैं like beta blockers, calcium channel blockers, amiodarone, ठीक है, इंट्राक्रैनियल प्रेशर रेज हो फिर तो इसका ट्रीटमेंट क्या होता है, सिम्टोमेटिक हो तो कोई ट्रीटमेंट नहीं देना, अगर सिम्टोमेटिक है तो फिर हमें क्या करना है कि best initial therapy is atropine. Acute symptoms अगर आ रहे हैं तो एट्रोपिन देंगे ताकि हार्ट की एक्टिविटी ज़्यादा हो, ठीक है। और मोस्ट इफ़ेक्टिव थेरेपी हमारी क्या होती है क्रॉनिक केस में, प्लस अगर ब्रेडिकार्डिया हो जाए, सिम्टम्स आ रहे हो, तो most effective therapy is pacemaker हम लगा देते हैं, तो वो एसए नोड वाला काम करना शुरू हो जाता है। फर्स्ट डिग्री हार्ट ब्लॉक की बात करते हैं तो इसमें आपको क्या मिलेगा, फर्स्ट डिग्री हार्ट ब्लॉक में जो पी आर इंटरवल होगा वो ज़्यादा हो जाएगा। पी आर इंटरवल आपको क्या बता रहा था कि जो एट्रियल डिपोलराइजेशन हो रही है और वेंट्रिकल डिपोलराइजेशन हो रही है उसके दरमियान वाली स्टेज, ठीक है, मतलब कि एट्रिया डिपोलराइज हो चुका है, वेंट्रिकुलर डिपोलराइज अभी नहीं हुआ और उसके दरमियान वाला एक पीरियड आ रहा है जिस दौरान जो है ना वो जो इम्पल्स होती है वो ए वी नोड में से पास कर रही होती है, जो एसए नोड के बाद होता है। तो अगर वो वहाँ से पास करते हुए डिले कर रही है, मतलब ज़ीरो पॉइंट टू सेकेंड से ज़्यादा टाइम लगा रही है, तो this is P R interval prolonged, ठीक है। तो इसमें क्या होगा कि जो है ना पी वेव के बाद जो है क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स आएगा, ठीक है, Q each P wave is followed by Q R S complex, ठीक है। तो उसके दरमियान में जो P R S P R interval होगा दरमियान में कोई मिस्ड बीट्स नहीं आएंगी, ठीक है। बस ये याद रखना है, प्रोलॉन्ग पीआर इंटरवल होगा, इसका मतलब फर्स्ट डिग्री हार्ट ब्लॉक है, ठीक है। इसके कॉजेज़ क्या होते हैं? कोई एवी नोडल डिजीज़ हो सकती है, वेगल टोन इंक्रीज़ हो सकती है, इन्फार्क्शन हो सकता है, इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंसेस हो सकते हैं। फर्स्ट डिग्री हार्ट ब्लॉक का ट्रीटमेंट क्या है? अगर एसिम्टोमेटिक है तो हम कोई ट्रीटमेंट नहीं देंगे, अगर सिम्टोमेटिक है, सिम्टम्स आ रहे हैं, तो best initial therapy for this is atropine and most effective therapy is pacemaker, ठीक है। तो ये फर्स्ट डिग्री हार्ट ब्लॉक है। इसमें इन्होंने ईसीजी भी आपको बना के दी है कि इसमें जो है पी आर पी आर इंटरवल जो है वो ज़ीरो पॉइंट टू सेकेंड से बढ़ चुका होगा, ठीक है। और मतलब पी से लेके क्यू, ठीक है, पी डीपोलराइजेशन ऑफ वेंट्रिकल और क्यू, ठीक है, उस तक। सेकेंड डिग्री हार्ट ब्लॉक जो होता है इसमें क्या होता है कि जो है ना इम्पल्सेस जो हैं, बहुत सी इम्पल्सेस जो हैं वो एट्रिया से वेंट्रिकल्स में नहीं जा रही हैं और ड्रॉप्ड बीट्स आ रही हैं। इसमें दो टाइप्स होती हैं, मोबिट्स टाइप वन होती है और मोबिट्स टाइप टू होती है। मोबिट्स टाइप टू जो होती है वो ज़्यादा डेंजरस होती है और उसमें कार्डियक अरेस्ट और सडन कार्डियक डेथ के चांसेस होते हैं। अब डिफरेंस आपने क्या याद रखना है कि मोबिट्स टाइप वन जो है इसको हम कहते हैं वेनकेबाख फिनोमिना, ठीक है। इसमें क्या होता है कि प्रोग्रेसिव लेंथनिंग होती है पीआर इंटरवल की, मतलब एक पीआर इंटरवल आया वो लेंथन हुआ हुआ था, मतलब प्रोलॉन्ग था, नेक्स्ट आया वो उससे ज़्यादा लंबा था, उससे अगला आया वो उससे ज़्यादा लंबा था, प्रोग्रेसिव लेंथनिंग होगी पीआर इंटरवल की और फिर एक ड्रॉप बीट आएगी, ठीक है। फिर इसी तरह पीआर इंटरवल प्रोलॉन्ग होता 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 फिर एक ड्रॉप बीट आएगी, मतलब कि कभी कभार जो है वो बिल्कुल इम्पल्स नहीं जा रही और कभी कभार जा रही है लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जा रही है एट्रिया से वेंट्रिकल में, ठीक है। मोबिट्स टाइप टू में क्या होगा कि जो है ना ड्रॉप्ड बीट आएगी without progressive lengthening of PR interval. तो मोबिट्स टाइप वन में progressive lengthening of PR interval आएगी, यहाँ पे कोई progressive lengthening of PR interval नहीं होगी, ठीक है। मोबिट्स टाइप वन में क्या होता है, एवी नोड एबनॉर्मल होता है। मोबिट्स टाइप टू में परकंजी फाइबर जो होते हैं वो भी एबनॉर्मल हो जाते हैं। कॉजेज़ इनकी सेम होती हैं और <clears throat> ये हमारी चीज़ें आ जाती हैं। अब डिफरेंस इनका क्या आता है कि मोबिट्स टाइप वन जो है ना ये एट्रोपिन के साथ इम्प्रूव होती है और कार्डियक मसाज से वर्सन होती है। जब मोबिट्स टू टाइप टू जो होती है वो अपोजिट होती है, मतलब वो एट्रोपिन से वर्सन होती है और कार्डियक मसाज से जो इम्प्रूव होती है, ठीक है। तो मोबिट्स टाइप एक याद रख लें, मोबिट्स टाइप टू जो होती है वो इम्प्रूव होती है एट्रोपिन से, तो अपोजिट सारा कुछ हो जाएगा। मोबिट्स टाइप वन में अगर एसिम्टोमेटिक है तो हम कोई ट्रीटमेंट नहीं करते, अगर सिम्टोमेटिक है तो एट्रोपिन देते हैं जिसकी वजह से वो ठीक हो जाती है, अगर उससे ट्रीटमेंट नहीं होता तो पेस मेकर देते हैं। लेकिन मोबिट्स टाइप टू में जिसमें ड्रॉप बीट्स आ रही हैं उसमें तो जा ही नहीं रहा सिग्नल, तो उस केस में हमने क्या करना होता है, एसिम्टोमेटिक में भी पेस मेकर यूज़ करना होता है और सिम्टोमेटिक में भी पेस मेकर यूज़ करना होता है, ठीक है। और जो है ये इन्होंने नीचे ईसीजी दिखाई हुई है कि पहली पी आर इंटरवल इतना है, फिर उससे ज़्यादा हो गया है और फिर एक ड्रॉप्ड बीट आ गई है, बिल्कुल कुछ भी नहीं आया, ठीक है। और यहाँ पे क्या होगा, ड्रॉप्ड बीट आएगी और कोई प्रोग्रेसिव लेंथनिंग नहीं होगी, ठीक है। फिर थर्ड डिग्री हार्ट ब्लॉक होता है, इसमें कंप्लीट हार्ट ब्लॉक हो जाता है, कोई इम्पल्स पास नहीं करती एट्रिया से वेंट्रिकल में, कंप्लीट ख़त्म हो जाता है सब कुछ, ठीक है। इसमें जो एक चीज़ आपने याद रखनी है वो ये कि पेशेंट जो है ना वो एकदम से जो है कोई वार्निंग साइन नहीं होता, पेशेंट अपनी कॉन्शियसनेस लॉस कर देता है। इसको हम कहते हैं कि स्टोक्स एडम्स अटैक, ठीक है। और फिर क्या होता है कि आहिस्ता आहिस्ता वो जो दूसरे सिग्नल्स लेना शुरू कर देगा, मतलब एवी नोड काम नहीं कर रहा तो फिर पेशेंट थोड़ी देर के लिए ठीक हो जाता है। तो इसको कहते हैं कि इसमें स्टोक्स एडम्स अटैक आते हैं और कैनन ए वेव्स आते हैं। ये एमसीक्यूज़ के लिए आपने जस्ट देखना है। इसके केस में जो हमारी ट्रीटमेंट होती है, सिम्टोमेटिक के केस में भी हमने परमानेंट पेस मेकर लगाना है और सिम्टोमेटिक के केस में भी परमानेंट पेस मेकर लगाना है, ठीक है। फिर एक चीज़ आती है साइनस टैकीकार्डिया। साइनस ब्रेडिकार्डिया में क्या था, सिक्सटी बीट्स पर मिनट से कम था। साइनस टैकीकार्डिया में हंड्रेड बीट्स भी पर मिनट से ज़्यादा होगा तो उसको हम साइनस ब्रेडी टैकीकार्डिया कहेंगे। इसके कॉजेज़ क्या होते हैं, anxiety, fever, anaemia, heart failure, thyrotoxicosis, drugs, ठीक है, जो कि बीटा एगनिस्ट हैं और ये सारे, ठीक है। ट्रीटमेंट क्या होगा कि हम कॉज को ट्रीट करेंगे। एट्रियल फ्लटर में जो एक चीज़ याद रखनी है, एट्रियल फ्लटर फ्लटर जो होता है उसमें क्या होता है कि जो रेट होता है वो थर्टी बीट्स पर मिनट होता है, टेकीकार्डिया होता है फ्लटर। मतलब अब हम एट्रियल टेकीआरिथमियाज पढ़ रहे हैं, ठीक है। पहले हमने साइनस की कुछ चीज़ें देखी थी कि sign sinus bradycardia, first degree heart block, second degree heart block, third degree heart block और फिर सेकेंड डिग्री की दो टाइप्स पढ़ी, Mobitz type one, Mobitz type two. उसमें मैंने आपको बताया कि किस तरह से डिफ्रेंशिएट करना है। <clears throat> और अब हम सही साइनस टेकीकार्डिया की बात करते हैं। तो जो साइनस टेकीकार्डिया में हमने बात कर ली, अब हम करने एट्रियल फ्लटर। एट्रियल फ्लटर की हमने बात की, उसमें एक चीज़ आपने याद रखनी है, एट्रियल फ्लटर जो होता है उसमें हमें सॉ टूथ ईसीजी मिलती है, ठीक है। As you can see here, ये वाली ईसीजी अगर आप देखें तो this is saw tooth like flutter waves हमें मिलती हैं इन टू थ्री और ए वी एफ के अंदर, ठीक है। फिर एट्रियल फिब्रिलेशन में जो एक चीज़ याद रखनी है एमसीक्यूज़ के लिए वो है कि इरेगुलरली इरेगुलर हमारे पास जो है ना आर आर इंटरवल्स आते हैं, ठीक है। ये आर आर इंटरवल्स देखें, irregularly irregular irregularly irregular R R intervals आपको मिलेंगे। तो this is मतलब इरेगुलर क्यू आर इम्पल्सिस कभी ज़्यादा कभी कम, this is actually atrial fibrillation, ठीक है। तो और एट्रियल फिब्रिलेशन जो होती है ना, इसमें जो चीज़ याद रखनी है वो ये कि इसमें ना आपको जो है hypertension is the most common cause of atrial fibrillation, ठीक है। और इरेगुलरली इरेगुलर पल्स आएगी आपको इसमें मिलेगी, और ए वेव इसमें आपको नहीं मिलेगी क्योंकि एट्रिया फुल जो है ना बहुत बहुत वाइब्रेट कर रहा है बहुत ज़्यादा, जिसकी वजह से आपको ए वेव नहीं मिलेगी। A wave shows the atrial contraction, ठीक है, तो वो आपको नहीं मिलेगी विदाउट ए वेव। इन केसेस में हम क्या करते हैं, एक्यूट एट्रियल फिब्रिलेशन के अंदर अगर पेशेंट हीमोडायनामिकली अनस्टेबल है तो हम जो है वो कार्डियोवर्जन करते हैं, ठीक है। और अगर हीमोडायनामिकली स्टेबल है तो स्टेप वन हमारा क्या है, रेट कंट्रोल, वो हमने करना होता है कि हमारा जो रेट है वो एट्रियल जो फिब्रिलेशन है उसके रेट को हमने कम करना है, सिक्सटी टू हंड्रेड के दरमियान में लेके आना है, तो हम beta blockers, calcium channel blockers और डिजॉक्सिन यूज़ करते हैं। दूसरा हमने रिदम कंट्रोल करना है। रिदम कंट्रोल के लिए हम क्या करेंगे, हम इलेक्ट्रिक कार्डियोवर्जन जो है उसको प्रेफर करते होते हैं। और ठीक है, और इलेक्ट्रो कार्डियोवर्जन जो है उसको हम कहते हैं डीसी कार्डियोवर्जन। और फिर हम करते हैं फार्माकोलॉजिकल कार्डियोवर्जन जिसमें we have the flecainide and amiodarone, ये हम करते होते हैं रिदम कंट्रोल, ठीक है। तो रेट कंट्रोल हमने किया beta blockers, calcium channel blocker, digoxin, और रेट रिदम कंट्रोल हमने किया एमायोडेरोन, फ्लेकेनाइड से, ठीक है। तो ये चीज़ें आ गई। हमें कैसे पता चलेगा कि एक पेशेंट आपके पास एट्रियल फिब्रिलेशन के साथ आया है, वो हीमोडायनामिकली अनस्टेबल है, हमने कार्डियोवर्जन करनी है, स्टेबल है तो रेट कंट्रोल, रिदम कंट्रोल करना है ड्रग्स के थ्रू, ठीक है। तो हमें कैसे पता चलेगा कि पेशेंट जो है वो हीमोडायनामिकली स्टेबल है या अनस्टेबल है? हीमोडायनामिकली इंस्टेबिलिटी का पता चलेगा जब पेशेंट हाइपोटेंशन के साथ, चेस्ट पेन के साथ, डिस्निया और कन्फ्यूजन के साथ आएगा। मतलब अनस्टेबल मतलब कि उसको हाइपोटेंशन, बॉडी को ब्लड सप्लाई नहीं जा रहा, चेस्ट पेन हो रही है मतलब हार्ट को ब्लड सप्लाई नहीं जा रहा, डिस्निया मतलब लंग्स को नहीं जा रहा, और कन्फ्यूजन मतलब ब्रेन कंफ्यूज हो गया। It means patient is hemodynamically unstable. इस केस में आपने क्या करना है, कार्डियोवर्जन करनी है जल्दी जल्दी। अब क्रॉनिक एट्रियल फिब्रिलेशन जो है उसके लिए हम रेट कंट्रोल करते हैं बीटा ब्लॉकर्स और कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स के साथ, और एंटीकोगुलेशन करते हैं वॉरफरिन के साथ, बस ये याद रखना है। फिर मल्टीफोकल एट्रियल टेकीकार्डिया होता है, इसमें इरेगुलर रेट होता है हंड्रेड बीट्स पर मिनट से ज़्यादा। ईसीजी में हमें जो है ना मल्टीफोकल एट्रियल टेकीकार्डिया के अंदर तीन जो है ना तीन या तीन से ज़्यादा जो है पी वेव्स मिलती हैं, ठीक है। और इसकी जो कॉज है उसमें chronic COPD most common cause है, ठीक है। और इसका ट्रीटमेंट जो है ना वो हमारा होता है कि हमने ऑक्सीजन सप्लाई करनी होती है, वेंटिलेशन प्रोवाइड करनी होती है, और हमने ड्रग्स जो हैं उसमें कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स देने होते हैं, डिजॉक्सिन देनी होती है। कार्डियोवर्जन जो है वो हम इसमें नहीं करते, ठीक है। तो अगर हमें जो है वो एट्रियल टेकीकार्डिया मिल रहा है जिसको मैट कहते हैं, उसमें आपको जो मेन चीज़ इसकी होती है वो ये कि आपको डिस्टिंक्ट तीन तरह की, तीन किस्म की पी वेव्स मिल रही होती हैं रेगुलर किस्म की, तो फिर हमारा मतलब पी आर इंटरवल जो है वेरी कर रहा होगा बीट टू बीट, मतलब मल्टी फोकल एट्रियल टेकीकार्डिया है, मतलब कभी कोई जगह पे टेकीकार्डिया, कहीं किसी मल्टीपल फोकाए हैं, तो आपको पी वेव जो है वो तीन से तीन से ज़्यादा मिलेंगी। सी ओ पी डी इसकी मोस्ट कॉमन कॉज है, एल्डरली लोग होंगे, रेस्पिरेटरी फेलियर के साथ आएंगे, तो हम उनको बीटा ब्लॉकर्स इसमें नहीं देते। इसका ट्रीटमेंट हमने बीटा बीटा ब्लॉकर्स बिल्कुल भी नहीं करना। इसमें जो ट्रीटमेंट होता है वो कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स और डिजॉक्सिन होती है। तो उसके बाद सुप्रावेंट्रिकुलर टेकीकार्डिया है, इसका मतलब कि एवी नोड के ऊपर टेकीकार्डिया चल रहा है। इसमें आपको जो है वो री एंट्री और ऑटोमेसिटी फिनोमिना मिलते हैं, जिसकी वजह से हो रहा होता है एटी परसेंट केसेस में री एंट्री फिनोमिना चल रहा होता है। और इसमें आपको जो है one one thirty to two hundred beats per minute मिल रही होती हैं रेगुलर, और इस तरह की चीज़, ठीक है। अब इसका जो ट्रीटमेंट है वो ये है कि एक्यूट केस में जब पेशेंट जो है वो अनस्टेबल है तो हम क्या करेंगे, कार्डियोवर्जन करेंगे, और अगर पेशेंट स्टेबल है तो फिर हम वेगल मैन्यूवर्स करेंगे, जिसमें we have the carotid massage, ठीक है, कैरोटिड मसाज करेंगे। और इसके अलावा अगर वेगल मैन्यूवर से काम नहीं बन रहा तो हम आईवी एडिनोसिन देंगे, ठीक है। और अगर एडिनोसिन से भी फ़ायदा नहीं हो रहा तो आईवी बीटा ब्लॉकर्स देंगे या आईवी कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स देंगे, जिसमें भी डिल्टियाज़ेम एंड वेरापामिल। और इसके अलावा हम आईवी डिजॉक्सिन देंगे। और अगर पेशेंट जो है वो रिकरेंट के साथ आ रहा है तो फिर कार्डियक एब्लेशन करेंगे, which is the most effective therapy. और फोर्थ केस में जो है हम बिल्कुल जो है वो हम क्या करेंगे, बाहर से सोर्स दे देंगे कार्डियोवर्जन, ठीक है। तो अगर स्टेबल पेशेंट है वेगल मैन्यूवर्स उससे फ़ायदा नहीं हो रहा, आईवी एडिनोसिन उससे फ़ायदा नहीं हो रहा, IV beta blockers calcium channel blockers उससे फ़ायदा नहीं हो रहा तो कार्डियोवर्जन। अदरवाइज़ अगर अनस्टेबल पेशेंट है तो डायरेक्ट कार्डियोवर्जन। अनस्टेबल पेशेंट क्या होता है वो हम पहले पढ़ चुके हैं, chest pain, hypotension, shortness of breath, confusion, ठीक है। और उसका यूरिन आउटपुट भी कम हुआ होगा तो हमें पता चल जाएगा अनस्टेबल पेशेंट है तो हमने उसको कैसे ट्रीट करना है। वुल्फ पार्किंसन सिंड्रोम में जो आपने एक चीज़ याद रखनी है इसमें ये कि जो पी आर इंटरवल होगा वो ज़ीरो पॉइंट ट्वेल्व से कम होगा, ज़ीरो पॉइंट वन टू से कम होगा, शॉर्टेंड होगा और डेल्टा वेव आपको भी मिलेगी। डेल्टा वेव ये जो आपको मिल रही है ना, पी आर इंटरवल देखें इसमें कितना शॉर्ट एंड हुआ हुआ है, ये देखें ये पी वेव है और ये पी वेव है और इसके बाद ये देखें पी आर इंटरवल शॉर्ट एंड हो गया है। And this is a delta wave. Delta wave क्या होती है, ये जो बिल्कुल पी अभी ख़त्म हुई है साथ ही इस तरह की जो वेव ऊपर जाती हुई दिखाई देगी, this is delta wave which we can see in case of Wolff Parkinson syndrome.
वुल्फ पार्किंसन सिंड्रोम में भी वही ट्रीटमेंट है कि अनस्टेबल होगा तो कार्डियोवर्जन करेंगे। अगर एक्यूट केस के साथ एरिथमियास के साथ आ रहा है पेशेंट तो उस केस में हम जो है वो, क्योंकि वुल्फ पार्किंसन सिंड्रोम में यही हो रहा होता है कि प्री मेच्योर वेंट्रिकल्स एक्साइट कर रहे होते हैं, मतलब अभी अभी उसके ऊपर सिग्नल्स आ नहीं रहे होते और पहले ही प्री मेच्योर कंट्र एक्साइटेशन होना शुरू हो जाती है। तो फिर हमारी ड्रग ऑफ चॉइस जो होती है एरिथमियास के लिए वो है प्रोकेनामाइड, ठीक है। और क्रोनिक थेरेपी के लिए हम रेडियो फ्रिक्वेंसी एब्लेशन करते हैं और जो कि 95% क्यूरेटिव है। और कौन सी ड्रग्स हमने नहीं देनी, बाकी सारी डाइजॉक्सिन, कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स वो हमने नहीं देनी क्योंकि इससे एवी नोड ब्लॉक हो जाएगा और फिर और कोई एबनॉर्मल पाथवे बन जाएगा। तो हमने इसमें क्रॉनिक थेरेपी में रेडियो फ्रिक्वेंसी एब्लेशन देनी है, एक्यूट केस में प्रोकेनामाइड देनी है और अनस्टेबल केस में कार्डियोवर्जन करनी है। फिर हमारे पास आता है वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन। ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसके दरमियान बारे में थोड़ा बताऊंगी आपको कि वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन में सबसे पहले जो आपने याद रखनी है चीज़ कि इसमें मल्टीपल फोकाई बन जाते हैं वेंट्रिकल्स के अंदर जो कि रैपिडली फायर कर रहे होते हैं। और फिर वेंट्रिकल्स में जब इतनी ज़्यादा ज़्यादा वेंट्रिकल्स कंट्रैक्ट करेंगे ना उनके अंदर कुछ आएगा ब्लड और ना कुछ जाएगा, तो पेशेंट जो है वो क्या करेगा, उसके अंदर कोई कार्डियक आउटपुट नहीं होगा, पेशेंट सिंकोपी में चल जाएगा क्योंकि उसके ब्रेन को ब्लड सप्लाई नहीं मिल रहा, उसका ब्लड प्रेशर एबसेंट होगा, पल्स लेस होगा, ठीक है। तो इसमें पैल्पिटेशन होगी, ब्रेथलेसनेस होगी, पल्स लेस होगा, पेशेंट उसका बीपी बिल्कुल एबसेंट हो जाएगा, सिंकोपी के साथ आ सकता है। इसके कॉजेज़ क्या हैं, इस्कीमिक हार्ट डिजीज़ है मोस्ट कॉमन, आपको पता है, उसकी कॉम्प्लिकेशन हमने पढ़ी थी, ठीक है। ईसीजी पे हमें जो चीज़ मिलेगी वो आपने एमसीक्यूज़ के लिए याद रखनी है कि इसमें हमें कोई पी वेव्स नहीं मिल रही। देखें ईसीजी देखें ज़रा, कोई पी वेव आपको नज़र आ रही है? नहीं। कोई पी वेव आपको नहीं नज़र आ रही, कोई आपको क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स की नज़र आ रही है? नहीं, ठीक है। और आर आर इंटरवल जो है वो इरेगुलरली इरेगुलर है। So this is the ECG. उसके बाद इसका जो ट्रीटमेंट होता है उसमें सबसे पहले जो है it is a medical emergency, सबसे पहले बात ये तो हमने सपोर्टिव ट्रीटमेंट देना होता है। फिर सेकंड हमारा एम होता है कि हमने कॉज को ट्रीट करना होता है कि अगर इस्कीमिक हार्ट डिजीज़ है उसको ट्रीट करें। और अगर फिर हमने बीटा ब्लॉकर्स देने होते हैं, एंटीकोगुलेंट्स देने होते हैं, वॉरफरिन वगैरह एंटी रिदमिक ड्रग्स देनी होती हैं और फाइनली कार्डियक एब्लेशन होती है, ठीक है। तो मेडिकल इमरजेंसी है, मेन स्टे आपका क्या है कि आप कार्डियो वर्जन करें, डिफिब्रिलेशन करें और फिर सीपीआर करें, ठीक है। तो सबसे पहले स्टेप वन क्या है, आपने स्टे आपने सीपीआर स्टार्ट करना है, उसको ऑक्सीजन देनी है, उसकी डिफिब्रिलेशन करनी है। स्टेप टू में क्या करना है, फर्स्ट शॉक देना है आपने सीपीआर का, फिर फाइव साइकिल्स देनी है दो दो मिनट के वक्फे के साथ, आईवी एक्सेस दे दी, ठीक है। स्टेप स्टेप थ्री क्या है, आपने रिदम देखा, आपने सेकंड शॉक दिया, ठीक है, और फिर आपने एपिनेफ्रिन स्टार्ट कर दी। और स्टेप फोर क्या है, आपने थर्ड शॉक दिया, थर्ड शॉक दिया और इस तरह से, ठीक है। और मतलब इसका जो मेन है ना वो मैंने ये चार चीज़ें बता दी। Supportive treatment, underlying cause treat किया, सपोर्टिव ट्रीटमेंट में सीपीआर आपका चलता रहेगा, आईवी लाइंस वगैरह और सब कुछ, ठीक है। और सेकंड अंडरलाइंग कॉज आपने ट्रीट करना है, beta blockers, anticoagulants, anti arrhythmics देनी है। और फाइनली आपके पास क्या होता है, कार्डियक जो है कार्डियोवर्जन, कार्डियक एब्लेशन टेक्निक।
फिर एक चीज़ आती है वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया। इसमें क्या होगा आपके पास के हंड्रेड से टू फिफ्टी तक बीट्स जा रही होंगी, उसको वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया कहते हैं। तीन या तीन से ज़्यादा प्री मेच्योर वेंट्रिकुलर कंट्रैक्शंस अगर आ रही हों तो उसको वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया कहते हैं। इसकी जो कॉजेज़ है उसमें coronary artery disease with prior M I है, which is the most common cause, cardiomyopathies की वजह से हो सकता है, मेटाबॉलिक डीरेंजमेंट्स की वजह से हो सकता है, ठीक है, ये सारी ड्रग्स की टॉक्सिसिटी की वजह से। ईसीजी पे आपको जो आपने एमसीक्यूज़ के लिए याद रखना है वो ये कि wide and bizarre QRS complexes मिलते हैं। वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन में आपको कोई क्यू वेव, कोई पी वेव नहीं मिल रही थी, यहाँ पे क्यूआरएस कॉम्प्लेक्सेस आपको मिल रहे हैं लेकिन वाइड एंड बिजारे मिल रहे हैं, ठीक है। और बाकी है कि एक जैसे भी हो सकते हैं, डिफरेंट तरह के भी हो सकते हैं। इसका जो ट्रीटमेंट है, अगर वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया में कोई पल्स नहीं आ रही तो इमरजेंसी कार्डियोवर्जन करनी है। अगर पल्स आ रही है तो अनस्टेबल है तो हमने कार्डियोवर्जन करनी है, अगर स्टेबल है तो फिर ऑक्सीजन, अमायोडोरॉन, प्रोकेनामाइड और कार्डियोवर्जन। ये आपका जो है एक फ़्लो चार्ट होता है। ट्रीटमेंट हमारा क्या है, मैं जल्दी जल्दी पढ़ा रही हूँ क्योंकि ये चीज़ें एम सी क्यूज़ के लिए हैं, बस कोई ऐसी क्यों नहीं आता इसमें से। देखें ट्रीटमेंट क्या है कि हम हीमोडायनेमिकली अनस्टेबल है तो वही कार्डियोवर्जन है, हीमोडायनेमिकली स्टेबल है तो अमायोडोरॉन और प्रोकेनामाइड। और ये फ़्लो चार्ट मैंने आपको बता दिया है, ये देख लें। फिर एक चीज़ आती है टॉर्सेड्स डी पॉइंटिंग, जो कि आपको आती है वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया में मिलती है, ठीक है। इसमें जो है आपको आ, क्या मिलता है, इसमें जो ट्रीटमेंट आपने याद रखना है वो है IV magnesium. IV magnesium is given in case of torsades de pointes, ठीक है। तो इस तरह की कुछ इसकी होती है हमारी टॉर्सेड्स डी पॉइंटिस जो है वेव्स, ठीक है, अंडुलेटिंग रोटेशंस होती हैं क्यूआरएस की around the ECG base line. इस तरह की ईसीजी आपको मिल रही है। This is torsades de pointes, shows the premature ventricular beats, abnormal ventricular repolarization and prolonged QT interval. ये थोड़ी सी पिक्चर्स देख लें। फेस, माउथ एंड आइस में आपने देखना होता है कार्डियोवास्कुलर सिस्टम में pallor, central cyanosis, dental caries, retinopathy, hyperlipidemia के लिए आपने देखना है, थायराइड डिजीज़ देखनी है, मैलर फ्लश देखना है, poor oral hygiene in case of infective endocarditis, ठीक है। ज़ैंथेलास्मास आपने देख लिए। सेकंड नंबर पे ये सिक्स नंबर पे था, जुगुलर वेनस पल्स आपने देखी, और फिर ये जो है हमारा सेवन नंबर पे देखें, प्रीकॉर्डियम को इंस्पेक्ट किया, पैल्पेट किया, ठीक है। बल्कि हम ये वन से जाते हैं ना, हैंड से। हैंड्स में देखें क्लबिंग आपने देखी, स्प्लिंटर हेमरेजेस देखे फॉर द इन्फेक्टिव एंडोकार्डाइटिस, इस तरह से आपको नज़र आते हैं स्प्लिंटर हेमरेजेस, ठीक है। टू पे आपने रेडियल पल्स देखी, उसका रेट एंड रिदम। थर्ड पे आपने ब्लड प्रेशर दिया। फोर्थ पे आपने कैरोटिड पल्स ली, सॉरी फोर्थ पे आपने जो है वो कैरोटिड पल्स ली, उसका आपने वॉल्यूम करेक्टर ब्रूई नोट कर लिया। और फिफ्थ पे आपने जुगुलर वेनस पल्स ली। ऊपर से आप चले गए फेस, माउथ एंड आइज़ पे, क्योंकि जी जीपी आप ऐसे परफॉर्म करते हैं। सेवन्थ पे आपने प्रीकॉर्डियम इंस्पेक्ट पैल्पेट कर लिया, ऑस्कल्टेट कर लिया, और उसके बाद आपने बैक देखी for the lung crepitation, sacral oedema. फिर आपने एब्डोमेन देखा फॉर हेपेटोमेगाली, एसाइटिस, एन्यूरिज्म। इलेवेंथ पे आपने टेंडम जो है ज़ैंथोमास देखे। ट्वेल्थ पे आपने फेमरल पल्स देखी। थर्टीन पे आपने लेग्स पे पेरिफेरल पल्सेस और एडिमा देखा।
ठीक है। इसमें पेरिफेरल एडेमा आपने देखा, कंजेस्टिव कार्डियक फेलियर में वास्कुलाइटिस आपने देखा, इन्फेक्टिव एंडोकार्डाइटिस में ऑब्जर्वेशन आपने की, ब्रेथलेसनेस, डिस्ट्रेस तो नहीं है, बॉडी हैबिटस कैसा, ओबेसिटी तो नहीं है, मार्फन सिंड्रोम या इस तरह से कोई प्रॉब्लम हो उसको। ये जो चीज़ें हैं डेविडसन की, ये जस्ट आपकी बेड साइड के लिए इंपॉर्टेंट है, आपने देख लेना है। ये आपके मतलब क्लिनिकल वार्ड्स में सिखाया जाता होगा, उसमें आपने देख लेना है कि हम जो है वो कैसे देखते हैं, ठीक है। ये बहुत अच्छा इन्होंने दिखाया हुआ है, ये देख लें। ये आपने ट्वेल्व लीड ई सी जी देखनी थी। सबसे पहले आपने लीड टू देखी, उसमें आपने हार्ट रेट और रिदम कैलकुलेट कर लिया। फिर कार्डियक एक्सिस देखा, उसके लिए आप लीड वन और लीड टू में देखते हैं कि क्यू आर एस कॉम्प्लेक्सेस जो हैं वो उनकी डिफ्लेक्शन क्या है। पी वेव की शेप देखी, आर पी आर इंटरवल देखा, क्यू आर एस ड्यूरेशन देखा, क्यू आर एस एम्पलीट्यूड देखा, क्यू वेव्स देखी, एस टी सेगमेंट देखा, टी वेव्स देखी, Q R Q T interval देखा और ई सी जी कन्वेंशंस देखी। ये एक्सरसाइज टेस्टिंग की इंडिकेशंस हैं और हाई रिस्क फाइंडिंग्स हैं, ये आपने देख लेनी है। So this is all about cardiology.